सुनिए मेरा नाम रोहन है क्या आप मुझे बुटा सकती है कि आप कंप्यूटर से कौन-कौन जी सेवाईं प्रदान करती है हाँ बिल्कुल मेरा नाम गीता है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा योगत एक कंप्यूटर है जिसके जरिये मैं विभिन सेवाईं जैसे रेल टिकेट की बुकिंग, विभिन प्रकार की सूचनाय जानने में बिजली व मोबाइल फोन के बिलों का बुकतान, बैंक से लेंदेन, पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन, आधी-ाधी सुविधाईं प्राप्त करा सकती अच्छा, इसका मतलब बेरे गाव वालों को इन कामों के लिए शेहर जाने की ज़रुवत नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं, यदि गाव में इंटरनेट युक्त कंप्यूटर सुविधा उपलब्ध है, तो गाव वालों को इन सुविधाओं को प्राप्त करने हेदू, शेहर जाने की आवश्यक्ता नहीं है अरे, ये तो बहुत ही अच्छा है, मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाव वाले भी नहीं तरह बहुत प्रसन होंगे हाँ, बिल्कुल, आप इन्हें गाव वालों को अवश्य बताएए हाँ, बिल्कुल, आप इतनी दूर गए बगैर अपना बिजली का बिल भुक्तान यहीं से कर सकते हैं ऐसा है, तो ये मेरे लिए बहुत ही सुविधा जनक होगा क्या आप कम्प्यूटर के जरिये फसल के बजारू भाव भी बता सकती हैं? हाँ, बिल्कुल, मैं कम्प्यूटर पर इंटरनेट के जरिये बरतमान में फसल के भाव भी बता सकती हूँ यह तो अश्यरे जनक है कि हम यह सारी सुविधाएं गाउं में भी प्राप्त कर सकते हैं हाँ, इंटरनेट के जरीए यह सभी सुविधाएं आप अपने गाउं में ही प्राप्त कर सकते हैं मैंने सुना हैं कि आज कल इंटरनेट की सुविदा मुबाइल फोन तर भी उपलब्द है किया यह सत्य है हाँ रोहन न केवल मुबाइल फोन बलकि आज कल लोग स्मार्ट फोन अत्वा टाबलेट पर भी इंटरनेट कनेक्शन का उप्योग बहुत सारे कामों के लिए करते हैं यह सब सुनने में बहुत रूचिकर लगता है क्या आप मुझे कम्प्योटर, स्मार्ट फोन और टाबलेट के बारे में सिखा सकती है बिलकुल रोहन कृपया बैट जाएए मैं आपको कम्प्योटर, स्मार्ट फोन और टाबलेट के बारे में और अधिक बताती हूँ बागी आप लोग भी बैट जाएए जिससे मैं आप सभी को डिजितल यंत्रों के बारे में और अधिक पता सकूँ सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि कम्प्यूटर क्या है कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक यंत्र है जिसका उपयोग, आकडों, वसूचनाओं के संकलन वप्रसंसकरण के लिए किया जाता है कम्प्यूटर के जरिये मीलों दूर रहने वाले परिवार के सदस्यों वँ मित्रों से जुड़ा जा सकता है रेल टिकेट बुक कराई जा सकते हैं बैंक खाते में लेंदेन किया जा सकता है सूचनाओं एक अत्रित की जा सकती है खेल खेले जा सकते हैं गाने सुने जा सकते हैं और सिनेमा पिच्चर देखी जा सकती है अब हम कम्प्यूटर वह उसके विभिन हिस्सों के बारे में सीखते हैं आपका मतलब है कि स्क्रीन पर दिखने वाले सभी आइकन्स सोफ्वेर होते हैं अब हमें विभिन उपकर्णों के विशे में जानना चाहिए जिनसे कम्प्यूटर बनता है कम्प्यूटर के तीन अंग होते हैं पहला इंपुट डिवाइस, दूसरा प्रोसेसिंग डिवाइस, तीसरा आउटपुट डिवाइस जैसे एक ट्राक्टर को चलने के लिए डीजल अथवा पेट्रोल की आवशक्ता होती है ठीक उसी तरह कम्प्यूटर में डाटा भरने, निर्देश अथवा सूचनाई संकलित कर, विभिन कारे करने के लिए उपकर्णों की आवशक्ता होती है इन चित्रों को देखो, ये कुछ इन्पुट डिवाइसे हैं, जिनका प्रयोग कम्प्यूटर में होता है ये इन्पुट डिवाइस निम्न है Pen Drive, Mouse, Keyboard, CD, Microphone, Keyboard और Mouse प्राथमिक इन्पुट डिवाइसे हैं यह बिल्कुल Typewriter के Keyboard की तरह दिखता है हाँ, इसमें कुछ अतरिक बटन अवश्य है सामाने Keyboard के बटनों के साथ इसमें कुछ अंक एवं विशेश बटन अवश्य होते हैं क्या आप मुझे बताएंगी कि इन विशेश बटनों का प्रयोग किसले क्या जाता है अंक बटनों की सहायता से कैलकुलेटर की भाती कम्प्यूटर में अंक भरे जाते हैं नविकेशनल बटन मार्गदर्शक बटन होते हैं, जो मॉनिटर पर पेज दिखने में सहायक होते हैं प्रोग्राम में Page Up बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है। प्रोग्राम में Page Down बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर पीछे करता है। प्रोग्राम में Home बटन करसर को विशे के आरंभ में ले जाता है। प्रोग्राम में end बटन करसर को विशय के अंतिम लाइन में ले जाता है प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं जो कंप्यूटर में पठनिय विशय में संशोधन करने में सहायक होते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों इंसर्ट बटन का प्रयोग किसी लेक में शब्दों को भरने और लिखावट पर शब्दों के पुनरलेखन में होता है डिलेट बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर दाईं और मिटाता है बैक स्पेस बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर, अक्षर, बाई और मिटाता है ये चार बटन किसका हम के लिए प्रयोग किये जाते हैं? ये चारो बटन दिशा निर्देशक बटन कहलाते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों में उपर की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर उपर की और ले जाता है। क्या तुम F1 से F12 तक के बटनों को देख रहे हो। यह बटन फंक्शन बटन कहलाते हैं। यह बटन कंप्यूटर पर सक्रीय प्रोग्राम के अनुसार निर्दिश्ट किये गए विशेश कारे को निश्पादित करते हैं। ज्यादतर प्रोग्रामों में इसके बटन चल रही प्रक्रिया समाप्त कर देता है। Ctrl और Alternate Button क्रिया परिवर्तन बटन है, जो ज्यादतर प्रोग्रामों में विशिष्ट कारे और माउस की क्रिया को या तो परिवर्तित कर देते हैं, या तो बढ़ा देते हैं. विंडो बटन विंडोज के स्टार्ट मिनू को सक्रिय कर देता है, यह बिल्कुल वैसे ही होता है, जैसे की टास्क बार के स्टार्ट बटन पर क्लिक करने से होता है. अब तक हमने कीबोड के विभिन बटनों के बारे में सीखा, अब हम माउस के बारे में सीखते हैं. माउस एक दिखाने निर्देशन करने वाला यंत्र है जिसका प्रयोग कम्प्यूटर स्क्रीन पर दिखने वाले विशे आइकन्स को इंगित कर उनसे परस पर संबंद बनाने में होता है आप देखेंगे कि जैसे ही माउस चलाया जाता है वैसे ही माउस चलाय जाने की दिखा में एक छोटा तीर स्क्रीन पर चलता है इस तीर को पॉइंटर कहते हैं पॉइंटर की सहायता से कम्प्यूटर को प्रक्रिया के लिए डाटा वर निर्देश उपलब्द कर आए जा सकते हैं माउस पर दो बटन भी होते हैं बाया बटन और दाया बटन माउस के दोनों बटनों के बीच में एक खूमने वाला चक्का भी होता है जिसकी मदद से प्रलेक या डॉक्यूमेंट और वेब पेज पर आसानी से चला जा सकता है ये माउस द्वारा किये जा सकने वाले कुछ कारे हैं माउस के बाय बटन को एक बार दबा कर स्क्रीन पर किसी प्रोग्राम को चुना जा सकता है माउस के बाय बटन को लगातार दो बार बिना किसी अंतराल के दबा कर क्लिक कर किसी प्रोग्राम के अंदर प्रवेश किया जा सकता है माउस के दाएं बटन को दबाए जाने पर इंडेक्स मेनू खुलेगा घूमने वाला चक्का स्क्रीन पर पेज को उपर नीचे खिसकाने में हमारी सहायता करता है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहू को पीसने में ग्राइंडिंग मिल एक प्रोसेसिंग मशीन की तरह काम करती है उसी तरह कम्प्यूटर में वह यंत्र जो डाटा संग्रहन और संरक्षन को नियंत्रित करते हैं वह प्रोसेसिंग डिवाइस कहलाते हैं कम्प्यूटर प्रोसेसर या CPU प्रोसेस की जाती है फिर computer की memory या RAM में संरक्षित की जाती है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहूं को पीसने में grinding mill एक processing machine की तरह काम करती है जिस तरह अनाज और भूसे को अलग-अलग करने वाला thresher एक output machine है उसी तरह computer के साथ परिनाम को दिखाने के लिए जो यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें output यंत्र कहते हैं Monitor एक बहुत ही सामाने output यंत्र है Monitor screen है जिसका प्रयोग आउट्पुट जैसे शब्दों, अंकों वचित्रों को देखने में होता है Monitor दो तरह के होते हैं Cathode ray tube और flat panel display Printer computer से प्रसंस्कृत डाटा लेता है जिसे soft copy कहते हैं और उसे छापकर निकालता है जिसे hard copy कहते हैं Computer पर दिखने वाले किसी चित्र या लेक को soft copy कहते हैं तथा उसी के छपे हुए को hard copy कहते हैं Printer तीन तरह के होते हैं Inkjet Printer, Laser Printer और Dot Metrics Printer Speaker एक output यंत्र जिसके द्वारा हम आवाज सुनते हैं Speaker के बिना हम गाने अथवा आवाज विश्यों आदी को सुन नहीं सकते Headphone computer से आवाज output देता है ये speaker की तरह होते हैं किन्तु इन्हें कानों पर पहना जाता है इसलिए एक समय में केवल एक ही व्यक्ती आउटपुट सुन सकता है Projector एक output यंत्र है जिससे किसी लेक या चित्र को समतल स्क्रीन पर दिखाया जाता है अधिकतर projector का प्रयोग सम्मेलनों में या प्रस्तुती करण में होता है जिसके द्वारा प्रदर्शित होने वाले कई लोग एक साथ देख सकते हैं अब तक हमने कई तरह की input, processing वो output डिवाइसों के बारे में चाना है अब हम लोग मज़िदार गतिविधी में भागें प्रतेक प्रश्न के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज दीदी, computer, sire data कहां संचित करता है? जिस तरह तुम्हारा दिमाग बहुत सी आवश्चक चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है उसी तरह computer data संचित करता है जिसे computer memory कहते हैं computer की memory दो तरह की होती है प्राथमिक अथवा मुख्य memory और दुटियक memory मुख्य प्राथमिक memory बहुत तेज है इसे RAM कहते है इसका Earth Random Access Memory अथवा RAM होता है computer की गती RAM पर निर्भर करती है data और निर्देश मुख्य memory में संचित रहते हैं जहां से ये process कर result प्राप्त करने के लिए CPU में पुनह प्राप्त किये जा सकते हैं RAM वह memory होती है जहां सारे प्रोग्राम संचित किये जाते हैं computer की गती RAM पर निर्भर होती है cache memory वह memory है जो RAM का अंग होती है और processor के बहुत पास होती है इसका प्रयोग processing गती को सुधारने में किया जाता है प्राप्तमिक memory सीमित होती है इसलिए असीमित data को सुरक्षित करने के लिए दुवित्यक memory का प्रयोग करते हैं चुकि computer दुवित्यक memory पर सुरक्षित data को सीधे process नहीं कर सकता अतय प्रोसेस करने के लिए पहले RAM पर उसकी नकल तयार की जाती है ये कुछ device हैं जो दुवित्यक memory की तरह कारे करती है pen drive, hard disk और DVD तो एक computer data को अबने memory में कैसे सुरक्षित करता है computer सभी सुचनाएं केबल दो अंकों 0 और 1 में संचित करता है एक अकेली binary digit अर्थाथ 1 अथवा 1 0 को bit कहते है 8 bits के group को 1 byte कहते है इस सार्णी को देखो इसमें bits और bytes के बीच की संबंध को दिखाता है निर्देश जो कारे पूरा करने और hardware को नियंतरत करने के लिए प्रयोग किये जाते हैं software कहलाते है software programs निर्देशों का योजनाबद क्रमवार समू है जो computer को निर्देशित करते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है software दो प्रकार के होते हैं application software और system software application software वो program होते हैं जो उप्योग करता को computer में विशिष्ट कारे को पूरा करने में मदद करते हैं Microsoft Word और Open Office Draw application software के उदाहरन है जो program computer hardware से सीधे जुड़े होते हैं system software कहलाते हैं computer चलाने के लिए आपको एक operating system की आवश्यक्ता होती है जो एक system software है हमारे आगे बढ़ने से पहले इस activity में भाग लेते हैं प्रतेक प्रश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयाज गिता ये सब रुचिकर है मैंने पहले कभी भी computer नहीं चलाया है क्या तुम मुझे बता सकती हो कि computer कैसे स्थापित किया जाता है और कैसे चलाया जाता है अवश्य जाचा मैं सब कुछ समझा दूँगी सबसे पहले मैं आपको computer के विभिन अंगों से परिचित कराती हूँ यह monitor है यह television की तरह है और इसकी screen पर output देखा जाता है यह system box है इसमें central processing unit अर्थात CPU होता है यह CPU ही computer का मुख्य दिमाग होता है यह keyboard और mouse है यह दोनो input device हैं जिसके द्वारा computer में data भरा जाता है computer को जोडने के लिए सबसे पहले उसे maze पर रखिए तब system box के बगल में monitor रखिए system box के पीछे का भाग देखिए इसमें विभिन डिवाइसें जोडने के लिए खाचे बने हैं जिने port कहते हैं अब इस तरह से monitor system से जोडा जाता है system box video port को VGA port कहते हैं इससे monitor को जोडने वाले तार को VGA cable कहते हैं VGA cable के एक सिरे को system के VGA port से तथा दूसरे को monitor से जोडा जाता है keyboard दो प्रकार के connector वाले होते हैं keyboard को connect करने के लिए उसके connector को system के उप्युक्त port में जोडा जाता है mouse तीन प्रकार के connector वाले होते हैं mouse को connect करने के लिए उसके connector को system के उप्युक्त port में जोडा जाता है उसी तरह यदि आप प्रिंटर को जोड़ना चाहते हैं तो उसके कनेक्टर जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है समानांतर पोर्ट अथवा USB पोर्ट को सिस्टम के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ दें कम्प्यूटर दो बिजली सप्लाई के तारों के साथ आता है एक बिजली सप्लाई तार को सिस्टम यूनिट के बिजली सप्लाई प्लग में तथा दूसरे तार को मॉनिटर के पोर्ट से प्लग करें उसके बाद दोनों तारों को बिजली के पोर्ट से या UPS से जोड़ें क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि कम्प्यूटर को कैसे जोड़ते हैं? बिल्कुल कम्प्यूटर चालू करने के लिए निम्न कारिवाहियों का अनुसरन करें पहले सिस्टम यूनिट वह मॉनिटर दोनों की बिजली सप्लाई चालू करें तब सिस्टम यूनिट का पावर बटन दबा कर उसे चालू करें वह मॉनिटर का पावर बटन दबा कर उसे चालू करें अब कुछ क्षण इंतिजार करें और देखें कि मॉनिटर पर डिस्प्ले आने लगा है। इसे बूट स्क्रीन कहते हैं। धीरे धीरे सबी सौफ्टवेर लोड हो जाएं तो कम्प्यूटर प्रयोग के लिए तयार है। धन्यवाद गीता, पहली बार न केवल कम्प्यूटर को देखा है, बलकि उसे चालो करना भी सीखा है। हाँ, कम्प्यूटर के विशे में यह सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी। अब क्या आब हमें मुबाइल फोन वो टैबलेट के बारे में भी बता देंगी। बिलकुल रोहन, मैं तुम्हें सिखाऊंगी कि मुबाइल फोन वो टैबलेट कैसे चलाते हैं। हाँ, मैं भी इन चीजों के बारे में सीखना चाता हूँ। पहले हम मुबाइल फोन वा टाबलेट के विभिन अंगों, कार्यों वा उप्योगों के बारे में चानते हैं जैसे आप जानते हैं कि बेसिक मुबाइल फोन एक ऐसा यंत्र है जिससे आप कॉल कर सकते हैं कॉल प्राप्त कर सकते हैं वा मेसज लिख कर भेज सकते हैं वह प्राप्त कर सकते हैं। आधुनिक मुबाइल फोनों में कई तरह की विशिष्टाएं होती हैं। जैसा की इंटरनेट, खेल, क्यामरा, वीडियो गेम और मार्ग निर्देशन प्रनाली यह फोन स्मार्ट फोन कहलाते हैं। कुछ मुबाइल फोनों में दो-दो सिम कार्ट एक साथ ही फिट हो जाते हैं। इन्हें डुवल सिम फोन कहते हैं। फोन के विभिन अंगों को देखें। गिता, क्या तो मुझे दिखा सकती हो कि फोन में सिम व बैटरी कैसे डालते हैं। बिलकुल बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें। पहला फोन को स्विच आफ कर दें और पीछे का कवर निकाल दें। उसके बाद फोन की बैटरी निकाल दें। तब सिम खाचे में सिम डाल दें। अंत में बैटरी वक कवर पुनह लगा दें। और फोन को चालू करे धन्यवाद गीता, मुझे फोन की बैटरी चार्ज करने में भी समस्या होती है चिंता ना करें, बस निम्ल प्रक्रियाओं का अनुसरन करें पहला, चार्जर को दिवार पर बिजली के बोर्ड में लगाएं तब चार्जर को फोन में लगाएं कुछ समय बाद, जब मुबाइल बैटरी फुल दिखाए, तो पहले चार्जर को फोन से निकालें, फिर दिवार से निकालें मैं आपको सिखाती हूँ कि फोन के बटनों को लॉक वो अनॉक कैसे किया जाता है हमें बटनों को लॉक क्यों करना चाहिए? चाचा, जब आप लंबे समय तक फोन का प्रयोग न कर रही हूँ, तो उसे लॉक करके रखना अच्छा होता है इसकी यह प्रक्रिया है फोन लॉक करने के सिलेक्ट मेन्यू पर जाईए और स्टार बटन दबाईए अब ये लॉक कैसे खुलेगा? इसे खोलने के लिए फोन का अनलॉक बटन दबाईए और तब स्टार बटन दबाईए में पास ये नया मोबाईल है और मुझे यह तक नहीं पता है कि इसकी विशेश्चताएं कैसे देखें? आप अपने मोबाईल के विशेश्चताएं देखने के लिए पहले मिनू आइकन चुएं या मिनू बटन दबाएं जिससे फोन के सारे फीचर दिखाई पढ़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे आइकन को चुएं या बटन को दबाएं पुनहां आरंभ में जाने के लिए होम आइकन को चुएं या बटन को दबाएं बेसिक फोन अथवा टच स्क्रीन फोन, रिंग टोन, गंटी बदलने के लिए नेमन प्रक्रिया अपनाएं बेसिक फोन के लिए पहले मिनू चुने, फिर सेटिंग, तब टोन चुने और फिर खिसक कर रिंग टोन पर जाएं तब ग्यालरी खोलने के लिए खिसक कर ग्यालरी पर जाएं जहाँ पर कई रिंग टोनों की सूची दिखाई देगी अब आप अपनी इच्छानुसार टोन का चयन कर सकते हैं टच स्क्रीन फोन रिंग टोन बदलने की प्रक्रिया पहला Home आइकन को चुए, फिर Menu आइकन को चुए फिर Personalization, Settings आइकन को चुए, फिर Settings आइकन को चुए फिर Profile Setting आइकन को चुए तब ringtone या notification ringtone आईकन को चुए तब ringtone की सुची में खिसा कर अपनी इच्छानुसार ringtone चुने तब ठीक OK आईकन को चुए मैं अपने फोन में alarm सेट करना चाहता हूँ क्या सुबह जल्दी alarm सेट करने में आप मेरी मदद कर सकती हैं निम्न प्रक्रिया से आप सुएम कर सकते हैं बेसिक फोन के लिए पहले मेनू में अनुपयोग चुने फिर alarm घड़ी उसके पश्चात alarm का समय सेट करके सेव चुने फिर खिसक कर ringtone पर जाए यदि आप alarm को दोहराना चाहते हैं तो चैन के विकल्प में जा दोहराना फिर दिनों का चैन कर संपन्न चुने टच स्क्रीन फोन में निम्न प्रक्रिया अपनाए पहले मेनू को चुए तब घड़ी को चुए तब अलाम को चुए अलाम का समय सेट करके सेव चुने दीदी क्या आप हमें टाबलेट के बारे में बता सकती है? हाँ जरूर मैं अभी बताने ही वाली थी टाबलेट एक कॉंपेक्ट डिवाइस है जो एक स्मार्टफोन अत्वा एक लाप्टॉप अत्वा कम्प्यूटर की तरह है आजकल टाबलेट अपने सुविधा जनक आकार और फीचर के सरल उप्योग के कारण बहुत लोकप्रिय हो गए है इनका उप्योग हम इंटरनेट पर ब्राउजर, मेल चेक करना, डाउनलोड और किताबें पढ़ने, गेम खेलने, वीडियो देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है टाबलेट विभिन प्रकार के होते हैं यहाँ पर कुछ हैं बुकलेट टाबलेट पीसी का सबसे सरलतम रूप है, जो किताब की तरह दिखता है इस डिपाइस के दोनों तरफ डिस्पले होता है, और इसकी कारेप्रणाली दोनों तरफ चूने से कारे करती है यह हस्तलेग को पहचानने वाला सौफ्ट्वेर होता है, जो तुम्हें स्क्रीन पर वैसे ही लिखने की अनुमती देता है, जैसे कि आप पेपर पर लिख सकते हैं स्लेट, सबसे साधारन और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला टाबलिट पीसी है, जो अधिकतर मनुरंजन के लिए, फिल्म देखने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, वीडियो देखने, वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोग किया जात लगभग पारम परिक लाप्टॉपों की तरह के ही होते हैं। दिये गए स्लोट के जरीए स्लेट पीसी में जोड़ कर टाबलेट पीसी में बदले जा सकते हैं। एक रगड टाबलेट उन उप्योग करताओं के लिए अच्छा है जो कठिन वातावरन परिस्थितियों में कारे करते हैं। इनके अंदर की हाड ड्राइव जटकों को सहन करने वाली और इनका सुरक्षात्मक क्ववच इन्हें काफी टिकाउ बनाता है। यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अति आवश्यक है कि प्रतम बार इनका उप्योग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6-7 घंटे चार्ज करना चाहिए जब तक कि बैटरी पूर्ण रूप से चार्ज ना हो जाए। हम बैटरी कैसे चार्ज करते हैं। हम बैटरी के पूरा चार्ज होने के बाद चार्जर को प्लग से हटा देना चाहिए। डिवाइस में उर्जा सन्रक्षन हेतू पावर सेव बटन को दबा कर स्क्रीन को बंद किया जा सकता है। स्क्रीन को पुनह चालू करने के लिए यह प्रक्रिया दोबारा करें। डिवाइस को बंद करने का सही चरीका क्या है? जब आपको डिवाइस बंद करनी हो तो निम्न चर्णों का अनुसरन करें। पहले पावर बटन को कुछ खशन के लिए दबा कर रखें। तब टाबलेट को बंद करने के लिए मेनू खुलने पर दिखाई देगा। तब स्क्रीन को एप्लिकेशन आइकन्स शॉर्टकर्ट फोल्डर को जोड करके कस्टुमाइज कर सकते हैं। अतिरिक्त डिस्प्ले स्क्रीन के लिए स्क्रीन को दाएं अथवा बाएं खिसकाएं। तो तुमने सीखा कि कैसे लैप्टॉप, कम्प्यूटर, मोबाइल फोन और ट सही है अच्छा प्रयाज